कोरोना महामारी और लोकडाउन के चलते हर कोई अपनी अपनी तरह से प्रिशासन सरकार और जरुरत मन्नों की सहता कर रहा है इन सब के बीच के शेहर के श्री किसान के सरे विध्याले ने अनुची पहल विध्याले में पढ़ने वाले चात्र चात्राओं और उनके अभिभावकों के लिए की है विध्याले प्रबंदन द्वारा लोगजाउन के कारण अभीभावकों की आर्थे कस्तती को ध्यान में रखते हुए बच्चों के लिए इस सत्र में पाठ्य पुस्तक, बैग और स्कूल यूनिफॉर्म विध्याले की और से निशुल्क दे रहा है गरह मंतरा द्वारा लोगडाउन 5.0 में काफी रियायते सामने आई है और अप्छूट के बढ़ते दायरे में सरकारियों निजी सेक्षिनिक संस्ताओं के भी खोले जाने की उम्मी जगी है लगातार मिल रही रियाते हैं के बाद निजी सेक्षिनिक संस्ताओं अगले सतर को लेकर सतर को गई है और कोरोना की चलते हुए से इस इंतजामों की तयारी करी है इसी कड़ी में बार्मेर की एक शेक्षनिक संस्तान ने पहल करते हुए साल 2020-2021 के सत्र में श्कूल में परिश्का से बार्वी तक पढ़ने वाले बच्चों को नीशुल को स्कूल बैक किताबे कौपिया समेट स्कूल डेस के लिए कपड़ा और टाई बेल्ट अप्रत कराने क गोशना की है और वह स्कूल है स्रीकिशान के सिर्डी सेकंडरी स्कूल कोरोना की तलते उत्पन भी आर्थिक तंगी के हालातों के मद्दे नजर विधाले परबंदक ने फैसला विधारतियों के अभी बावकों को राहत पहुंचाने और बच्चों की पढ़ाई जारी रख आरे के लिए स्कूल बैग किताबे कॉप्याडरिस के लिए और कपडे का कित परती व्यक्ति तेयार किया गया है जो कि विधाले के बच्झों को निश एवित्रित किया जाए गा इसके साथ ही अगर कोई परिवार फीस देने में समर्तर नहीं है to सालाना आधी फीस की जिया पालन कर रहे हैं सब लोग और उसी कड़ी में हम भी लोग डाउंगा पालन कर रहे हैं लेकिन महामारी के चलते लोगों के दंदे छूट गे और बच्चों की पड़ाई बादित नहीं हो इसलिए जो अभी बाउग लंबे समय तक हमारे साथ जुड़े हुए हैं हमने अपनी सब्सक्राइब से आर्थिक मदद करने का प्रयाश किया है और नए सत्र में पढ़ने वाड़े सभी विदार्थियों के लिए विदाले की और से बैग किताबें उनके कक्सावार काम आने वाली कोपियां यूनिफॉर्म का कपड़ा टाई बैल्ट एक बच्चे के लिए जो पैंसल, रबर, सौपनर, सलेर से लगा कर जो सामगरी चीए वो पूर्ण सामगरी काके टम त्यार कर रहे हैं और नीफ सुलुक बच्चों को परदान किया जाएगा साथ ही यदि कोई फीस में डिबेट चाहेगा तो भी उनके लिए हम दस माँ की फीस लेंगे और उसके प्रादित नहीं हो और इस महामारी से जो सरकार हैं अपने इस तरप निपटने का प्रयास कर रहे हैं उसमें छोटा सा अमारी संस्ता किसान खेसरी का भी एक प्रयास है और जो बयाव इस्तिती मजदूर वर्ग की देखी उस से हमें लगा कि हमें भी इस संकट की गड़ी मे पैसे नहीं कमा करके लोगों की मदद करनी चीए और एक साल के लिए इसकूल नो प्रिफिट नो लोस अत्वा हमारी पुंजी जो जमा पुंजी है वो भी अगर खर्च होती है तो हमें बड़ा गरव और फकर होगा कि संकट की गड़ी में हम उन लोगों के काम आ सके जो हमे तिक तंगी से जूज रहे बच्चों के अभी बावकों को राहा देने वाली है